दोस्तों, दुनिया में इंसान चाहे कितनी भी तरक्की कर ले, चाहे कितना भी आगे बढ़ जाए, पर प्रकृति उसे दो मिनट में चित करने का दम रखती है। क्योंकि दोस्तों, प्रकृति से शक्तिशाली इस दुनिया में कुछ भी नहीं है और जब भी इंसान इससे छेड़छाड़ करता है तो ये उन्हें अच्छे से सबक सिखा देती है। आज की वीडियो में हम nature की कुछ ऐसी ही घटनाएँ जानेंगे जहाँ पर nature ने अपनी ताकत से सबको हैरान करके रख दिया। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो बिना किसी देरी के। Glowworm cave in New Zealand. दोस्तों, इस नज़ारे को देखकर मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि आपके होश उड़ जाएँगे। देखिए दोस्तों, कैसे ये गुफा जगमगा रही है, मानो आज इस गुफा की दिवाली हो। लेकिन दोस्तों, अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये हो कैसे रहा है। दरअसल दोस्तों, यहाँ एक स्पेशल तरीके का कीड़ा पाया जाता है जो इस तरीके की रोशनी करता है। ये कीड़े दुनिया भर में बस इसी जगह पर पाए जाते हैं। दोस्तों, जब ये कीड़े बहुत ज्यादा भूखे होते हैं तब ये इस तरह की रोशनी निकालते हैं। दोस्तों, इसके पीछे कोई चमत्कार नहीं बल्कि एक केमिकल रिएक्शन है, जिसके चलते अपनी बॉडी से लाइट निकालते हैं और दूसरे कीड़ों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। और दोस्तों, इस नज़ारे को देखने के लिए हजारों की संख्या में लोग यहाँ पहुँचते हैं। सकुराजिमा डर्टी थंडरस्टॉर्म जापान। दोस्तों, ये भी एक बेहद कमाल की चीज है। दोस्तों, इस जापान के volcano में जब ब्लास्ट होता है तो दोस्तों volcano के ब्लास्ट के साथ एक अजीब तरीके की लाइटिंग भी होती है। आप देखिए यहाँ पर कैसे ज्वालामुखी के फटने के बाद बिजली भी कड़कती है। दोस्तों, ये बेहद अनोखा होने के साथ साथ दुनिया का सबसे खतरनाक ज्वालामुखी भी है, जो सबसे पहले 1945 में फटा था, जिसमें करीब 35 लोगों की मौत हो गई थी और उसके बाद से इस जगह पर लगातार ब्लास्ट होते रहे हैं। साल 2005 में यहाँ एक फोटोग्राफर ने कुछ फोटोज ली थी, जिन्हें देखने के बाद समझ में आया कि इस volcano से 36 बार बिजली कड़की थी। और दोस्तों, ऐसा कैसे हुआ ये आज तक किसी को नहीं पता। लॉन बबल। दोस्तों, आपने गार्डन में मौजूद हरी घास तो बहुत देखी होगी, मगर हम आज आपको एक बेहद अलग चीज दिखाने वाले हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी इस तरह की जमीन देखी है? देखिए कैसे यहाँ जमीन ऊपर नीचे हो रही है। देखिए कैसे जब ये अंकल इस घास पर चलते हैं तो ये नीचे हो जाती है। दोस्तों, देखने में बेशक आपको एक दलदल लग रही होगी, मगर आपको बता दें कि ये कोई दलदल नहीं है। दोस्तों, जब इस इंसान ने इस जमीन में छेद किया तो वहां से पानी निकलने लगा। और दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि इतने ही हिस्से में पानी आया कहाँ से, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर तो कोई छेद भी नहीं था। सन हेलोज। दोस्तों, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इस दुनिया में कुछ ऐसी जगह भी मौजूद है जहाँ सूर्य को एक हॉल में देखा गया है, तो आप क्या कहेंगे? जी हाँ दोस्तों, सूर्य को एक रिंग में देखा गया है। इस प्राकृतिक घटना को सन हेलोज कहा जाता है। दरअसल दोस्तों, इस घटना को 22 डिग्री हेलोज के रूप में जाना जाता है, क्योंकि सूरज और चंद्रमा के चारों ओर बनने वाले इस गोले की त्रिज्या लगभग 22 डिग्री होती है। दोस्तों, सूर्य कभी-कभी चंद्रमा का हेलो तब बनाता है जब सूर्य चंद्रमा की किरणें क्लाउड में मौजूद हेक्सागोनल आइस क्रिस्टल के माध्यम से विकसित हो जाती है। इन बादलों के अंदर लाखों छोटे बर्फ के क्रिस्टल्स होते हैं जो गोलाकार इंद्रधनुष रंग का आभास देने के लिए प्रकाश को अपवर्तित, विभाजित और यहाँ तक कि परिवर्तित करते हैं। मेफ्लाई स्वार्म्स। दोस्तों, क्या होगा जिन्हें आप छोटा सा कीड़ा समझते हैं, अगर वो ही बड़ी संख्या में इकट्ठे हो जाएं और लोगों का जीना ही मुश्किल हो जाए।
जी हाँ दोस्तों, आप देखिए कैसे छोटे छोटे कीड़े जो वाकई बेहद खतरनाक होते हैं वो एक साथ करोड़ों की संख्या में उड़ने लग जाते हैं। देखिए कैसे इस शहर को इन कीड़ों ने अपने कब्जे में कर लिया है। और दोस्तों इन्होंने घर से लेकर कार किसी को नहीं छोड़ा, हर चीज पर अपना कब्जा कर लिया है। तो हे गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में भाई लोग, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।